नमस्कार, thinQ360 में आपका स्वागत है। मैं हूं लोकेंद्र किलानौत। एक दौर हुआ करता था जब राजस्थान भर का gurjar samaj राजेश pilot के एक आवाज पर एकजुट हो जाया करता था, लेकिन उसके बाद में स्थितियां बदली। उनके बेटे Sachin Pilot ने कमान संभाली। आज Sachin Pilot के पीछे भी gurjar samaj लामबंद तो हो जाता है, लेकिन gurjar samaj की एक और बड़ी ताकत कर्नल Kirori Singh Bainsla. gurjar samaj के लोगों से जब बात करते हैं तो कहते हैं कि उन्होंने अपना राजनीतिक नेतृत्व तो pilot परिवार को दे रखा है और सामाजिक नेतृत्व संभालते हैं बैंसला परिवार। आज ऐसे ही एक मुद्दे पर कर्नल Kirori Singh Bainsla के बेटे Vijay Bainsla, जो अब उनकी विरासत को संभाल रहे हैं, वो भिड़ लिए indraj gurjar से, जो gurjar samaj से ही आते हैं और राजस्थान विधानसभा में विधायक है। ट्विटर पर इन दोनों में एक जंग देखने को मिली। Vijay Bainsla ने indraj gurjar को मेंशन करके उन्हें कुछ लिख दिया। उसके बाद में उनकी जो जंग है वो लगातार जारी है। आज हम जिस मुद्दे पर चर्चा करेंगे कि आखिर gurjar samaj का मसीहा राजस्थान में कौन है। विधानसभा चुनाव बहुत नजदीक है। कुछ ही समय पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी देवनारायण मंदिर आते हैं, gurjar samaj को साधने की कोशिश करते हैं। राजस्थान के सियासी गलियारों में चर्चा ऐसी हुई कि ये नरेंद्र मोदी का gurjar samaj को साधने का एक बहुत बड़ा मास्टर स्ट्रोक है। राजस्थान में चुनाव बहुत नजदीक है, ऐसे में प्रश्न लाजमी है कि राजस्थान में आखिर gurjar samaj का मसीहा कौन। वरिष्ठ पत्रकार और राजनीतिक विश्लेषक प्रदीप बिदावत इस चर्चा में हमारे साथ जुड़ेंगे। आप प्रदीप जी, बहुत बहुत स्वागत है। एक कितना अग्रेसिव समाज जो एक सामाजिक नेता के एक आह्वान पर सरकार को हिलाकर रख देता है, पटरियां उखाड़ देता है, और वो समाज एक अजीब तरह की बेचैनी है Sachin Pilot को लेकर।
धन्यवाद लोकेंद्र जी।
कर्नल परिवार जो है वो लगातार साधने की कोशिश करता है और इसमें कोई शक नहीं है कि Kirori Singh Bainsla की एक आवाज पर भी gurjar samaj पटरियों पर मिलता था, लेकिन राजनीतिक ताकत बैंसला परिवार नहीं बन पाया है। आज जो जुबानी जंग देखने को मिली, अशोक चांदना को लेकर बहुत तरह की बातें होती हैं, क्या लगता है आपको कि आखिर gurjar samaj का मसीहा राजस्थान में कौन है?
जैसा आपने कहा लोकेंद्र जी कि एग्रेसिव समाज, मैं अगर इस समाज को देखूं तो ये सीधा साधा समाज है, निचला जो तबका है उसमें कुछ लोग ऊपर चले गए, फिर वो उस सीधे साधे समाज को एकजुट करना और फिर प्रभाव में ले आना, इस समाज की एकजुटता इसी में है कि ये धार्मिक रूप से देवनारायण भगवान को मानता है।
जी एग्जैक्टली, ठीक बात है। हम्म। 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 जी।
और आप देखिए कि राजेश pilot ने जब एयरफोर्स की नौकरी छोड़ी और वो चुनाव लड़ना चाहते थे, पहुंचे उनकी पत्नी रमा pilot जो कि सक्रिय कार्यकर्ता थी युवक कांग्रेस की, सचिन जी की मदर जो हैं, उनकी अगर लिखी हुई अगर अपनी जीवनी पढ़ें जो राजेश Pilot जी की जीवनी जो उन्होंने लिखी है।
हम्म। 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 जी। ठीक बात है। हम्म, हम्म। राजेश pilot की जीवनी Sachin Pilot की राजनीतिक गुरु भी रमा pilot मानी जाती है।
हाँ बिल्कुल उनकी माँ है और राजेश pilot की राजनीतिक गुरु कहना मैं ठीक समझूँगा रमा जी को क्योंकि उन्होंने बहुत ग्राउंड पे काम किया और जिस तरह से इलेक्शन डिज़ाइन किए मतलब आप ये देखिए वो लिखते थे लिखते हैं कि पैसा नहीं होता था तो वो दिन भर फ़ोन घुमाते थे फ़ोन घुमाते घुमाते उनकी उंगलियों में दर्द होने लगता था।
बड़ी बात। हम्म। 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 हम्म हम्म
उस समय क्रेडिल वाला और वो वो फ़ोन हुआ करता था।
जी जी। ठीक बात है।
तो वो एक संघर्षशील महिला हैं और जब राजेश pilot ने राजनीति की तो राजेश pilot को ज़्यादा संकट नहीं आया क्योंकि उनका आधार बहुत मज़बूत था बतौर रमा pilot.
हम्म। हम्म। रमा रमा pilot जी।
रमा pilot के पिताजी जो हैं वो तत्कालीन बड़े क्षत्रपों के खिलाफ चुनाव लड़ चुके थे।
जी। जी।
तो जो ननिहाल पक्ष है Sachin Pilot का वो अलग तरह का एक राजनीतिक वजूद रखता है।
हम्म। हम्म हम्म।
राजेश pilot जो राजेश्वर प्रसाद बिधूड़ी थे उनके लिए कहा गया कि राजस्थान से वो चुनाव लड़ेंगे।
ठीक बात है। हम्म।
तो जब नामांकन भरा जा रहा था तो कहा राजेश्वर प्रसाद बिधूड़ी तो लोग बोले कौन है?
हम्म।
हम एक वो जानते हैं कि कोई pilot आएगा।
इंदिरा जी ने कहा है कि किसी pilot को भेज रही है pilot आ रहा है।
हाँ जी। तो तब से वो राजेश्वर प्रसाद बिधूड़ी जो है वो राजेश pilot हो गए और यही परंपरा Sachin Pilot आगे बढ़ा रहे हैं।
pilot परिवार हो गया।
बिल्कुल pilot परिवार हो गया।
जी हम्म हम्म।
तो अपन बात कर रहे थे आज वाले मुद्दे पे।
ठीक बात है।
तो पहले मैं बताना चाहूँगा सीधा साधा सरल समाज है और अपने नेतृत्व के पीछे इतना एग्रेसिव हो जाता है कि यह समाज जो कि राजेश pilot के आने से कांग्रेस में सद गया था, कांग्रेस में सुखाड़िया के बाद का दौर था।
हम्म। हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म। प्रदीप जी एक इस टर्निंग पॉइंट को समझना काफ़ी दिलचस्प है राजस्थान की राजनीति में। gurjar samaj परंपरागत भाजपा का वोट बैंक।
नहीं, मैं वही बता रहा हूँ, परंपरागत भाजपा का वोटर नहीं था ये, परंपरागत ये किसी भी पार्टी का वोटर नहीं रहा।
जी। जी। हम्म।
ये अपने नेता के साथ, जिस नेता में इसने भरोसा कर लिया, चाहे वो युद्ध का मैदान हो, जब युद्ध से राजनीति तय होती रही है, इनका अपना एक इतिहास रहा है gurjar samaj का, और चाहे वो वोटों का मैदान रहा हो, तो राजेश pilot जब गुजरों के नेता बन के आए तो आप ये देखिए कि दिल्ली में अगर भीड़ लाखों की जुटी है, राजेश pilot अगर विपक्ष में भी रहे हैं तो उनके एक आह्वान पे न केवल राजस्थान के बल्कि उत्तर प्रदेश के बल्कि हरियाणा से के समाज लोग समाज के लोग पहुँचे हैं।
हम्म। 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 ठीक बात।
बोट क्लब बोट क्लब हाउस की जो रैली मानी जाती है उसने राजेश pilot का कद बहुत ऊँचा कर दिया और उस ऊँचे कद से कई लोग घबरा गए थे।
ठीक बात है।
तो आ, मैं ये कहता हूँ ये समाज ऐसा नहीं है। आप ये देखिए राजेश pilot के बाद में Sachin Pilot राजनीति में आ गए थे।
ठीक बात।
2004 में वो सांसद बनते हैं, फिर 2009 में सांसद बनते हैं, केंद्र में मंत्री रहते हैं। लेकिन उस दौर तक Sachin Pilot के एक आह्वान पर जाने वाला यह समाज नहीं रहा। उन्होंने Kirori Singh Bainsla को अपना नेता माना। आप ये कह रहे हैं पटरियाँ उखाड़ देते हैं, पटरियाँ उखाड़ते तक ही नहीं, दर्जनों लोगों ने जान दी है।
हम्म। बेहतर लोग।
बहत्तर लोगों ने जान दी अपने समाज के लिए। तो
और अपने नेता से कभी गिला शिकवा नहीं किया, ये सबसे बड़ी बात है।
लेकिन अब इस समाज के साथ, और आप ये देखिए कि जब Kirori Singh Bainsla का प्रभुत्व कम हुआ और gurjar samaj एक राजनीतिक छवि Sachin Pilot में देखने लगा।
हाँ। हम्म। हम्म। हाँ।
आप ये कह रहे हैं परंपरागत भाजपा का वोट 2018 का चुनाव देखो, सिंगल विधायक गुर्जर नहीं है आज की तारीख में भाजपा में। आप ये देखिए कि अभी आठ विधायक gurjar samaj से हैं, जिसमें सात विधायक कांग्रेस से हैं और एक निर्दलीय जोगेंद्र सिंह अवाना हैं, जिनको अशोक गहलोत ने साधा है देवनारायण बोर्ड का अध्यक्ष बनाकर। अशोक गहलोत ने फिर से गुजरों को साधने की कोशिश की है कि गुजर उनके पाले में आए। उन्होंने अशोक चांदना को उनका नेता बनाने की कोशिश की, लेकिन gurjar samaj ने नहीं स्वीकारा।
जूते उछाल दिए Pushkar के दिन।
आप ये देखिए कि उन्होंने जो जोगेंद्र सिंह अवाना है उनको देवनारायण बोर्ड का अध्यक्ष बनाया है।
हम्म।
तो ये समाज क्या सोचता है, ये समाज तय करेगा कि उसका नेता कौन होगा, चाहे वो राजनीतिक रूप से, चाहे वो चाहे वो सामाजिक रूप से।
हम्म।
उन्होंने Sachin Pilot को माना, बीजेपी को जीरो कर दिया कि pilot सीएम बनेगा।
तय बात।
तो ये अंतर है सामाजिक नेता में और पब्लिक जाति द्वारा।
और गजब की भावनात्मकता है सोनिया गांधी को खून से खत लिखना।
आप
अभी एक बड़ी कमाल की न्यूज मैंने एक वेबसाइट पर पढ़ी थी। थाना गाजी का रहने वाला एक किशोर, एक बालक, एक नौजवान मैं कहूँगा, तो उसे बलवान पूनिया के घर से गिरफ्तार गिरफ्तार किया पुलिस ने। वो केवल इसलिए कि वो जयपुर में, इसलिए कि वो सिविल लाइंस और आसपास जितने भी मंत्रियों के, विधायकों के बंगले हैं, वहां Sachin Pilot के जिंदाबाद के नारे लगाता है।
जी जी।
तो इतनी भावनात्मकता।
तो आज का जो इशू है उस पर अपन बात कर रहे हैं कि आज क्या हुआ है।
जी। जी।
सरकार ने कहा है कि इस महीने हम REET का परिणाम जारी कर देंगे, अड़तालीस हजार के आसपास पद है और एक लाख लोगों को।
हम्म। हम्म।
तो REET में जो देवनारायण बोर्ड के अध्यक्ष हैं वो और जो Vijay Bainsla हैं वो, और इसको लेके एक समझौता हुआ था सर, इनका एक समझौता हुआ था सरकार के साथ में कि हमारे जो साढ़े तीन सौ के आसपास अभ्यर्थी हैं उनके चयन और उनको लेके सरकार कोई रास्ता निकालेगी।
हम्म। हम्म। ठीक।
Vijay Bainsla ने आज सरकार को सॉरी indraj gurjar ने, indraj gurjar विराटनगर से विधायक है, फूलचंद भिंडा को हरा के आते हैं।
Indraj gurjar ने।
फूलचंद भिंडा जो 2013 के अंदर उनके करीब 45 परसेंट के आसपास वोट थे, वो तीसरे स्थान पे सिमट गए।
हम्म। हम्म, हम्म। हम्म।
तो indraj gurjar ने उस पत्र को लिखा है सरकार को और ये कहा है कि उसमें सरकार क्या करने जा रही है, उन्होंने मेंशन किया है, अशोक चांदना का नाम लिया है, उसमें उन्होंने Vijay Bainsla का नाम लिया है।
हम्म।
तो Vijay Bainsla ने उसको रीट्वीट करते हुए लिखा है कि सरकार सरकार को ही पत्र लिख रही है, ये पत्र पत्र ही खेलोगे या युवाओं को न्याय भी मिलेगा।
हम्म। हम्म।
तो indraj gurjar फिर हमलावर हो गए। indraj gurjar ने कहा है कि आपने बिना समाज के विधायकों को साथ ले समझौता कर लिया। ये बात दोनों के बीच पहले भी एक बार जुबानी जंग हो चुकी है, लेकिन आप देखिए कि अब gurjar samaj में नेतृत्व का indraj gurjar जो है वो समाज के नेता होने का दावा नहीं करते, वो Sachin Pilot की सदारत में है।
हम्म, हम्म। हम्म।
Sachin Pilot जो है वो समाज के नेता बन के नहीं रहना चाहते। उनका एक बड़ा ओरा है, gurjar samaj उनके पीछे निश्चित तौर पर पागलपन की हद तक, जिसको कहते हैं दीवानगी की हद तक, पागलपन शब्द ठीक नहीं है, वो दीवाना है, लेकिन वो समाज से जो संवाद करते हैं वो indraj gurjar के माध्यम से होता है।
हम्म। हम्म। दीवानगी की ठीक है।
तो ये आप देखिए कि ये जो जुबानी जंग है, चूंकि Kirori Singh Bainsla खुद भारतीय जनता पार्टी से सांसदी का चुनाव लड़ चुके हैं 2009 के अंदर, हालांकि बहुत बहुत कम अंतर से वो हार गए थे। तो ये एक देखने को मिल रहा है कि Sachin Pilot जिन्होंने गुर्जर मीणा क्लैश खत्म किया, Sachin Pilot जिन्होंने समाज को एक उम्मीद जगाई थी कि पहला गुर्जर मुख्यमंत्री राजस्थान में बनेगा, तो वो तो पूरी नहीं हुई, लेकिन ये एक नेतृत्व का क्लैश शुरू हो गया।
हम्म। हम्म। हम्म।
जब किरोड़ीलाल मीणा सॉरी किरोड़ी जब Kirori Singh Bainsla को श्रद्धांजलि देने की बात आई थी Pushkar में जो इवेंट हुआ था, उसमें भी कई तरह की ये जूतम पैजार जैसी स्थिति हो गई थी।
हम्म।
तो समाज छिटका हुआ सा खड़ा सोच रहा है अंतिम लाइन में, और ये स्थितियां किसने पैदा की? ये स्थितियां पैदा की है राजनीतिक दलों ने।
ठीक बात।
आप देखिए कि अशोक गहलोत जो देख रहे थे कि Sachin Pilot के पक्ष में जा रही है चीजें, Sachin Pilot को समाज से कैसे काटा जाए, पहले उन्होंने, उनकी टीम ने ये कोशिश की कि Sachin Pilot एक समाज के नेता है, वहीं तक बना के रख दिया जाए।
हम्म। ठीक बात है।
उसी भी उसके बाद में अब ये है कि समाज से कैसे व्यक्ति कट हो। अशोक गहलोत ने जो उद्योग मंत्री बनाया है जिनको जो gurjar samaj से ही आती है, तो ये सारा ये है कि किस तरह से pilot का नेतृत्व जो है उसकी बजाय ये बताया जाए कि gurjar samaj इन नेताओं के हाथ में ज्यादा सुरक्षित है।
हम्म। हम्म।
तो ये एक क्लेश, लीडरशिप क्लेश है।
अशोक चांदना को खड़ा किया जाता है Sachin Pilot के काउंटर पे, और बीच में उनका एक ट्विटर वार भी हुआ था जब Pushkar का पूरा मामला हुआ और अशोक चांदना एक साथ हमलावर हो गए थे Sachin Pilot के ऊपर, लेकिन Sachin Pilot ने अपने आप को बहुत संतुलित रखा उस जगह, उसका कोई जवाब नहीं दिया। बाद में अशोक चांदना
Sachin Pilot अशोक गहलोत के सवालों का भी इस तरह से जवाब नहीं दे रहे।
हम्म।
अशोक pilot, अशोक चांदना तो एक राज्य मंत्री है।
कहते हैं कि अशोक चांदना हाड़ौती में एक बहुत उभरती हुई बड़ी ताकत है और हो सकता है कि शायद वो भविष्य में कभी
हाँ, भविष्य में हुए तो वो परिस्थितियां बताएगी। फिलहाल उनका अपनी सीट के अलावा और एक दो सीटें आसपास के अलावा कोई ज्यादा,
हम्म। फिलहाल Sachin Pilot से बड़ा कोई छत्रप gurjar samaj का नहीं।
हाँ, जिसने वोटों में चीज को कन्वर्ट किया हो ऐसा तो कोई नजर नहीं आता, जिसने बीजेपी को समेट दिया हो समाज में।
क्या कारण मानते हैं आपकी?
देवनारायण बोर्ड के अध्यक्ष बनाए गए अवाना, उसके बाद में वो निर्दलीय से अशोक गहलोत के समर्थन में आ गए।
हम्म।
आप देखिए कि देवनारायण जयंती पे अशोक गहलोत ने छुट्टी रख के काउंटर किया तो नरेंद्र मोदी वहां पहुंच गए।
हम्म, नरेंद्र मोदी, हाँ,
तो ये सारा इस समाज के भाई ये भावुक समाज है, जिसकी ओर जाएगा हंड्रेड परसेंट जाएगा।
ठीक बात, ठीक बात है। आ, क्या कारण है कि कर्नल Kirori Singh Bainsla को लेकर भी आ, बहुत भावुक है gurjar samaj, लेकिन उन्हें बतौर एक सामाजिक नेता वो देखता है, ये क्या आप बड़ा कारण मानते हैं कि gurjar samaj की जो पॉपुलेशन है उसको वोट में कन्वर्ट डॉक्टर बैंसला नहीं, आ, डॉक्टर कर्नल बैंसला नहीं कर पाए?
मुद्दा ये है। देखिए, उस समय आरक्षण वाली जो चीज थी, उस समय आरक्षण यहाँ से निकल के कभी राज्यपाल के यहाँ अटक जा रहा था, कभी केंद्र में अटक जा रहा था।
हम्म। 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 हम्म।
तो वो असमंजस की स्थिति में थे, दूसरे नेता भी छिटक गए थे, प्रहलाद गुंजल बीजेपी से लड़ रहे थे, उसके अलावा कुछ लोग कांग्रेस में थे, यूँ करके और चीज़ें गड़बड़ हो गई थी। लेकिन Kirori Singh Bainsla जो है उनके पीछे भीड़ आने की वजह थी कि नेता जो है ना, संस्कृत में कहावत है नयति इति नेता, जो आगे लेके चलता है, भीड़ उसके पीछे चलती है। पीछे क्यों चलती है? क्योंकि वो भरोसा है कि ये जो कह रहा है, इसकी जो वाचा शक्ति, इसकी जो बोलने की बात है, ये उस पर खरा रहेगा। नेतृत्व के सिद्धांत में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है आपका वचन। तो उन्हें उनके वचन पे भरोसा था। अब Vijay Bainsla उस भरोसे को कितना कायम रख पाते हैं, ये उनके लिए बहुत बड़ी चुनौती है।
जैसे Sachin Pilot ने राजेश pilot की जो एक पूरी प्रोफ़ाइल थी उसको लगातार आगे बढ़ाया। अब दूसरी तरफ़ बैंसला परिवार में उस विरासत को संभाल रहे हैं Vijay Bainsla, लगातार समाज के लोगों के बीच में जाते भी हैं, उनसे बराबर।
वो सामाजिक रूप से जा रहे हैं। Sachin Pilot ने न केवल समाज बल्कि दूसरे समाज के लोगों को, आप ये देखिए जाट समाज में रामनिवास गवड़िया को कौन जानता था?
हम्म। ठीक बात।
रामनिवास गवड़िया इसको पब्लिक प्लेटफॉर्म में कहते ही भी हैं कि मेरा हाथ पकड़ा Sachin Pilot ने, मुझे यूनिवर्सिटी का टिकट तो नहीं दिया लेकिन मुझे विधायक बनाया।
हम्म। हम्म।
तो ये है कि उन्होंने जो राजेश pilot का एक कथन था, एक टैगलाइन उनकी थी कि मैं समाज के अंतिम छोर पे बैठा हुआ व्यक्ति जिनका कोई हामी नहीं, वो जब व्यवस्था बदलने नहीं आएँगे, व्यवस्था में नहीं आएँगे, उनको लाने की मैं कोशिश करूँगा।
हम्म।
तो यही कोशिश Sachin Pilot ने की, इसलिए वो
ये तो तय बात है, ये भी एक बड़ी बात है कि राजेश pilot को गुजरे एक अरसा हो गया, दशक हो गए, लेकिन उसके बाद में भी gurjar samaj में राजेश pilot को लेकर जो एक श्रद्धा है, मैं कहूँगा कि बहुत भावनात्मक। रा, राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा जब दौसा से गुजरी थी।
पहले गुजर pilot थे, वो इस समाज के पहले pilot थे, जैसा कि हम रमा pilot जी द्वारा लिखी हुई जीवनी को पढ़ें तो उनका और समाज के लिए वो एक हीरो थे जिन्होंने 71 का वार बहुत सक्रिय रूप से लड़ा और उस मोर्चे पे थे, बांग्लादेश वाले पे वो।
जी। हम्म। हम्म। ठीक बात।
उनकी कई सारे किस्से कहानियां उस किताब में लिखी गई।
कमाल की बात है, दौसा में गीतों में राजेश pilot गाए जाते।
अभी राहुल गांधी की यात्रा जब आई थी तो राजेश pilot का काफी उल्लेख हुआ और राजेश pilot जी, रमा pilot जी, ये काफी नजदीक रहे हैं, राजीव गांधी के नजदीक रहे हैं, गांधी फैमिली के, और साथ में इन्होंने जमीन पे काम भी किया।
हम्म।
रमा pilot खुद सांसद रही हैं, खुद विधायक रहे हैं, हिंडोली से विधायक रही हैं। तो ये पुराने लोग जो भी हैं, जो पारिवारिक व्यवस्थाओं में रहने वाले लोगों में जो मुखिया हैं या सामाजिक व्यवस्था में रहने वाले जो पंच पटेल हैं, उनमें अभी भी राजेश pilot और उनके परिवार के प्रति एक सिंपैथी है कि साहब नेतृत्व ये होता है और इनकी बात का वजन है, हमें सुना जाता रहा, हमें रिकॉग्नाइज किया जाता रहा।
हम्म।
आने वाले जो लोग हैं उन पे उन्हें भरोसा बनाना पड़ेगा। कर्नल किरोड़ी पे एक भरोसा था जिसके वजह से सत्तर से अस्सी गुजरों ने अपनी जान दे दी।
हम्म।
हजारों ने मुकदमे लगवा लिए। वो एक नेता की ताकत थी कि वो लड़े।
हम्म। हम्म।
Vijay Bainsla के लिए लकीर बहुत लंबी है और उस पर उन्हें आगे बढ़ना होगा।
हम्म। भारतीय जनता पार्टी का क्या लगता है कि नरेंद्र मोदी जिस तरह से देवनारायण मंदिर आए और कहा जा रहा था कि gurjar samaj को साधने के लिए बहुत बड़ा मास्टर स्ट्रोक है, लेकिन सच्चाई है कि भारतीय जनता पार्टी से एक भी विधायक नहीं है राजस्थान विधानसभा।
नहीं, वो 18 का रिजल्ट था, gurjar samaj भावुक था कि Sachin Pilot सीएम बन रहे हैं।
जी। जी।
अभी फिलहाल कोई परिस्थितियां नहीं दिख रही, यहाँ तक कि अभी का जो सर्वे है उसमें तो सरकार आती भी नहीं दिख रही, सरकार ही नहीं आएगी तो pilot का
हम्म। क्या तो ये जो नाराजगी है gurjar samaj की, Sachin Pilot को लेकर जो नाराजगी है, अशोक गहलोत से नाराजगी है या फिर गहलोत सरकार से नाराजगी है, राजस्थान की सरकार से नाराजगी है, वो नाराजगी किधर जा रही है? नाराजगी का जो गुबार है वो किधर फूटने वाला है?
जो विकल्प मिलेगा समाज सोचेगा, बैठेगा, लेकिन इससे पहले इनको आपस का जो एक क्लैश है वो खत्म करना होगा।
लेकिन भाजपा के साथ में दिक्कत यह भी है कि भाजपा के पास में कोई बड़ा गुर्जर छत्रप नहीं है।
नहीं, काफी लोग हैं।
जी।
आपको मैं बता दूं कि जैसे राजनीतिक समीकरण है कि शांति धारीवाल के सामने अगर प्रहलाद गुंजल को उतारा जाए तो वो बदलाव कर सकते हैं चीजें।
हाँ। हम्म। जी। जी।
वहाँ की स्थितियां ऐसी हैं, हाड़ौती में खास करके जो हिंडोली का क्षेत्र है, बूंदी, नैनवा, ये इलाका पूरा भरा पड़ा है और यहाँ पे थोड़ा मैकेनिज्म से बीजेपी उस मैकेनिज्म से चूक गई और एक लहर चली।
हम्म। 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 हम्म।
दूसरा क्या है, कई सीटें ऐसी है जहाँ मीणा और गुजर्स का आपस में एक अच्छा कॉम्बिनेशन है।
हम्म।
तो आप ये देखिए जो सीटें कई सारी हैं, जो, जो अनरिजर्व सीटें हैं, वहां पे मीणा कैंडिडेट उतारा Sachin Pilot ने और गुजरों ने सपोर्ट किया और बहुत सारे एसटी के विधायक जीत के आए। तो ये एक अच्छा कॉम्बिनेशन बना, सामाजिक सद्भाव बना, उस समाज ने सपोर्ट किया मीणा समाज को, मीणा समाज ने सपोर्ट किया gurjar samaj को, दोनों एक दूसरे के साथ आए। लेकिन अब चूंकि gurjar samaj में ही इतने नेता पार्टियों ने पैदा कर दिए हैं कि वो आपस में लड़ने की राह पे हैं।
जी, ठीक बात है। तो वरिष्ठ पत्रकार और राजनीतिक विश्लेषक प्रदीप बीदावत से हमने चर्चा की कि आने वाले विधानसभा चुनाव में gurjar samaj का मसीहा आखिर कौन होगा। क्या इस बार भी Sachin Pilot अपना करिश्माई प्रदर्शन कर पाएंगे कि उनकी एक आवाज पर gurjar samaj अपना वोट किसी पार्टी को डाल दे, या फिर इस बार कोई नया छत्रप gurjar samaj में देखने को मिलेगा? राजस्थान से जुड़े तमाम मुद्दों को जानने और समझने के लिए जुड़े रहिए thinQ360 के साथ। धन्यवाद।